नमस्कार दोस्तों, Welcome to the LIS Target, मैं विकास प्रजापती तो चलिए दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे इन्फिल्मनेट के बारे में, इन्फिल्मनेट क्या होता है, इसके यूजिज क्या है, ये क्यों बनाया गया था, इसका परपज क्या था, इसने क्या क्या इनिसियेटिप लिए, तो बिसिकली इन्फिल्मनेट क्या हता है, इसका फुल्पॉственно होता है, इसका फॉर्मेशन लाइबरीご्नेट परबाज है कि इन्वस्टी लाईबरीर कोengoderum हो गयां, तो कहां पर modernization तक पहुँच चुका है जैसे भी पूरा digitally सब लेने पड़ेंगे, क्या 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 initiatives लेने पड़ेंगे, क्या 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 ज़रूरी है? क्या क्या तो उन सब के बारे में इसका जो इन्फिलिब नेट है ओज आया था इसके लिए कि जो इन्वस्टी लाइबरिय रहें उनको मोडनाइज कर सकें तो इत तर्द पाइज इस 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 यूज ऑ आख टेखिशिंट आर्ट व्युहृूरि उपिल्पाइज उसकें तो देखिए कि इस्टेट आर्ट टेक्नोजी के मनलब क्या होता है तेमिए ज़िए फिर 1.0 से 2.2 फिर 3.2 तो लाइबरी आटोमेशन में क्या होता है इस्टेट अब आट टेकनोलोजी के आगे डबलब करने के लिए स्टार्ट होता है तो क्या होगा ऐससे कि हम जो लाइबरी आटोमेशन सौफ्ट्वेयर हैं एस सब स्टेट आप टेकनोलोजी अंडर में आते है तो देखिए और इसमें अगला इसने जो इनिशेटिव लिया इन्फिलिम्नेट में कंसोर्टियम था इकनसोर्टियम में जैसे पहला हम देखते हैं इसोद सिंदू क्या करता है बैसिकली ए रिसोर्सें हम लोग एकसेस कर सकते हैं जो कि जर्नल होगे आइटिकल्स होगा पीजेट सिंदू में आए इसको मुला भी दिया गया है इन्फिस्ट्स में क्या होता था मॉडरनाइजिंग कर सकते हैं दा यूज्यज्ट में इसको मॉनिटरिंग करते हैं लोग ठीक है और लास्ट है सुद्स०्धि के आप हमेंसे याद रखिएगा, ठीक है, सोध सुध्धी कहां यूज होता है, जो सोध सुध्धी है, एक प्लेगरिज्ञ डिटेक्टर है, एक प्लेगरिज्म चेक करता है, जो भी आपकी गलतियां है, जो कॉपी राइट आपने लिया है, कोई भी आप जैसे तहसे जमा इसके वर्ट से याप समझ सकते हैं, सोध सुध्धी तो इसका काम क्या है, कि हमारे प्लेगरिज्म डिटेक्टर होता है, इस अब पूछे जाते हैं एक्जाम में किसका क्या वर्क होता है, next is open SS initiative, कौन कौन से open initiative लिए इनिशियटीव लिए इनिशियटीव लिए इनिफ्लि जरबायर होता है किसका? जरबायर of Tesis。 इसमें आप थैसे दे सकते हैं जो PhD कि थैसे समय्ट होते हैं वो सूद गंगा गत्रू दे सकते हैं. सेकेंड क्या है सोद GANGOTRI में हम लोग क्या देख सकते हैं? स्नॉप्सिज तो हमें सोद गंगोतिन में स्नॉप्सिज मिलेंगे यह तो इंस्टिटूशनल रिपोजेट्री है अपनी इसका आप देख सकते हैं या रेट दर इट इंफलेम नेट में आप जाकर जाए सकते हैं रिसर्च प्रोजक्त डाटवेस है यह रिसर्च प्रोजेक्ट चलना है उसके जाकर डेटावेस होता है पुरा आप देख सकते हैं और इंफोफोट होता है यह रिसर्च के लिए बेसिकली ओपन ऐसे के मतलब आप समझ सकते हैं जहां पर हम कोई भी चीज जाकर ओपन ली अक्सेस कर सके हैं हम घर पर जाकर 24 इंटू 7 इस पर अक्सेस कर सकते हैं नेटवर्क कौन कौन से होते हैं इस काली नेटवर्क पहला विद्वान विद्वान में क्या होता है इसको नेटवर्क के यह एक डेटाबोस होता है एक्सपट डेटैबिसमें एक्सपट रहते हैं जैसे किसी भीचीज के जो प्रॉफेसर्स जैन्टेस्ट हैं जो जो एक्सपट्स ऑच इसमें विद्वान पर आपको जाकर के मिलेंगे इन फिलिबनेट का जी इसको कहा गया चोगों है रेंडी में जो भी सर्च कर रहे हैं एंद दे संट रिटी प्रोफेस्टिन वो सब आपको हैं पर मिलेंगा आईटीज के और तो आप क्या एक दूसरी की हेल्प करने के लिए आर एंड के लिए रिशेंशन डेप्लब्लमेंट के लिए वह इनिसियेटिव विद्वान दूसरा आया रे एक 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 इसको कहा जाता है इंफ्लमनेट लेर्निंग मनेजमेंट सर्विस तो इसके अंडर में क्या आता है जैसे आपने बहुत सारे कोर्स किये होंगे आप देखते होंगे स्वयम पे भी सब्सक्राइब पूरा इंफ्लमनेट किसका है एम अचाडी का इनिसियेटिव है कि नहीं है मि जो कि MHE हो गया मेरे क्याल से Ministry of Education है तो अब जैसे कि यह जो आयल मेंसे के अंडर में काफी जो इनिसियेटिव लिए गए जो रिसोर्स के जैसे कि स्वयम हो गया इस पीजी पार्ट साला यह सब जो जो लर्निंग इनिसियेटिव्स लिए गए इस सब इसके अंडर में आते ह होंगे जहें जो मुक से स्वयम से जो होता है वह भी महाड है का है काफ सारे इसमें इमर्जिंग जो रीन्ट होते हैं लाइबारी में दॉर्ण बहुत अलग में कि वर भी कोर्स तो आप कर सकते हैं इसमें पूरे किसी भी एप सब्जक्ट से पढ़ा है heart एकसे कर सकते हैं तो एसमें जो नोटे सकते हैं वो पूड하기 दिख सकते हैं और आगे भी इसको और भी डबलेमेंट केते हैं इसलिए इसको कहा गया था कि इस इस मॉर्ड आइजिंग निवर्स्टी लैबरेश क्योंकि मॉडडनाइजिंग करने का मतलब यह कि क्या ट्रेंड चल लाया आप देखिए जैसे कोवेड आ गया था तो इन्फॉमेशन हरे के पास नहीं पहुंच पा रही थी तो फिर इस अप कोर्से तो पहुंच नहीं पा रही थी तो ऐसे ही हमको चीज देखनी होती है तो इसका देखिए आपको एक क्वेशन किस तरह से पूछ जाएंगे इसमें इसी तरह से पूछे जाएंगी कि जैसे सोध सुधी है सोध सिंधी किसी से रिलेटेड हैं चार ऑप्शन से जाएंगे चार मैचिंग टाइप आ सकता है या फिर यह दे जाएगा कि जो ओपन सोर्स से कौन-कौन से हैं या कौन-कौन से नहीं है तो तीन वह दे जाएंगे जो हैं ऐसी क्वेशन्स प्रिफर होते हैं नैट में और सारे एक्जाम से तो चलिए आगे के लिए all the best फिर आगे हम लोग आगे जल्दी से आप इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए और further notification के लिए आप bell icon को दबा देजे और भी आपको query हो तो आप नीचे comment box में लिख सकते हैं और भी other information के लिए आप हमारी official website www.listarget.com पर जाकर visit कर सकते हैं